मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हाईकोर्ट की युगल पीठ ने जनहित याचिका का जवाब पेश नहीं करने पर पूर्व सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया, चित्रांगदा राजे सिंधिया व माधवी राजे सिंधिया पर दस हजार का हर्जाना लगाया है। साथ ही दो सप्ताह में जवाब पेश करने के आदेश भी दिए गए हैं। सिंधिया पर महलगांव हलके में शासकीय जमीन बेचने का आरोप लगाया गया है। उपेंद्र चतुर्वेदी ने 2014 में एक याचिका दायर की थी और याचिका में ये तर्क दिया गया था कि महलगांव हलके का सर्वे क्रमांक एक हज़ार दो सौ ग्यारह व एक हज़ार दो सौ बारह शासकीय भूमि है और इस ज़मीन को बेचा नहीं जा सकता है, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया व उनके ट्रस्ट ने ज़मीन नारायण बिल्डर्स को बेच दी है। कोर्ट ने शासकीय भूमि के विक्रय पर सिंधिया परिवार के तीनों सदस्यों को जवाब पेश करने का आदेश दिया था, लेकिन उनकी ओर से कोई जवाब नहीं आ रहा था। कोर्ट ने चेतावनी भी दी, लेकिन अनसुना कर दिया। उनके वकील बार बार समय ले रहे हैं। इसी के चलते जनहित याचिका की फिर से सुनवाई थी, लेकिन सिंधिया की ओर से कोई जवाब नहीं आया, इसलिए उन पर दस हज़ार रुपये का जुर्माना लगा दिया गया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.